familiarity news निकलकर आ रही है जहाँ बहुत ही बड़ी ख़बर है कानपुर में मोहरम के मौके पर नहीं निकलेगा जानिये क्यों नहीं निकलेगा क्या नियम बनें है ऐसी क्या बात हुई जो जुलूस पर पावंदी लगा दी गई यह तो चलिए जान लेते हैं इससे पहले आप से छोटी सी रिक्वेश्ट अगर अभी तक आपने इस यूटूब चनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इसे सब्सक्राइब कर ले क्योंकि महरम 2022 की हर एक जानकारी आपको समय समय पर मिलती रहेगी और आप हमेसा अपडेट रहेंगे तो चलिए अब आपको देते हैं पूरी जानकारी कानपुर में महरम के मौके पर 225 साल पुराना पाईगी जलूस नहीं निकाला जाएगा पिछले दिनों भड़की हिंसा को देखते हुए पाईगी जलूस के दोनों खलीफा एतहासिक फैसला लिया गया है शहर में अमन और चैन कायम रखने के लिए सरकारी मशिनरी पूरी तरह के से काम कर रही है लेकिन इस बीच गंगा जमुना तहजीब की तस्वीर भी देखने को मिली है तानपुर में तीन जून को हिंसा भड़क उठी थी हिंसा की बज़े से शहर का माहौल तनावपूर्ण हो गया था पिछले एक महीने से सरकारी मशिनरी माहौल को समान बनाने के लिए हर संबब कोशिश कर रही है इस बीच मुस्लिम समाज के परुमुक ने गंगा जमन तहजीबी की मिसाल पेश की है अमन चैन काइम रखने के लिए मुस्लिम समाज ने पेश की है मिसाल आई जोके ने इस बार मुखरम 2022 के मौके पर पाईगी जलूस नहीं निकालने का फैसला लिया है शाकील खलीफा के साथ ही अच्छे मिया कानपुर में मीरपुर कैंट से निशान लेकर पाईगी जलूस निकलवाते रहे हैं अच्छे मिया के उत्तर अधिकारी कपिल कुरैसी की माने तो इस बार दोनों ही टीमों ने शहर में अमन कायम रखने के लिए पाईगी जलूस नहीं निकालने का फैसला लिया है उन्होंने लोगों से पाईगी जलूस नहीं निकलवाने की अपील भी की है पिछले कई दसकों से पाईगी जलूस शहर में निकलता रहा है लेकिन इस बार अमन चायन बनाए रखने के लिए पाईगी जलूस को नहीं निकालने का लोगों से गुजारिस की है पाईगी जलूस के दोनों पिर्मुट सकील खलीफा और अच्छे मिया ने गोसरा की है कि हलाकि ए भी कहा गया है कि अगले बर्स पूरे जोस खरोस के साथ जलूस निकाला जाएगा माना जा रहा है कि उदाइपूर की घटना और उससे पाईदा माहौल को देखते हुए पाईगी जलूस के आयोजुको ने बड़ा फैसला लिया है पाईगी जलूस संचाल समीति के फैसले से पुलिस पिर्सासर ने राहत की सांस ली है तो इस बार पाईगी जलूस पर पूरी तरीके से रोक लगाने की मांग की है तो इस बार नहीं निकलेगा कानपुर में पाईगी जलूस से तो आपको ये जानकारी कैसे लगी हमें कमेंट करके जरूर बताए इन लोगों का फैसला आपको कैसा लगा ये भी बताए तो हम मिलते हैं नेश्ट वीडियो में नई जानकार एक साथ तब तक आप अपना ख्याल रखें स्वास्त रहें सातर रखें टेक केर एंड गुड़ बाई